Hello friends, welcome to Price Reju Price Reju में आपका स्वागत है दोस्तों, हमने हमारे लास्ट वीडियो में देखा था ये क्यूब नमबर कैसे फाइंड आउट कर दे हैं तो दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं क्यूब रूट कैसे फाइंड आउट कर दे लेकिन उसके पहले दोस्तों कि आपको एक से दस तब जो भी क्यूब नमबर्स है वो आपको मारून होने चाहिए मैं आपको यहाँ पर एक रिविजन की तौर पर मैं आपको दिखा देती हूँ कि क्या-क्या क्यूब नमबर्स है 4 5 6 7 8 9 10 10 तो चलो देखते हैं इनके क्यूब नमबर्स क्या है 1 का है 1, 2 का 8, 3 का है 27, 4 का है 64, 5 का है 125, 6 का है 216, 7 का है 343, 8 का है 512, 9 का है 729, 10 का है 1000 तो दोसों यह हमने देख लिया कि एक से 10 सब जो भी क्यूब नमबर्स है वो हमने लिख लिए है दोस्तों यह क्यूब रूट निकाल लेगे लिए आपको एग से दस तक जो भी क्यूब नंबर से वो आपको बायाट करने होंगे या फिर आपको वो याद रखने होंगे तो चलो find out करते हैं क्यूब रूट पहला मैं नंबर दिखा दी हूँ 24,389 दोस्तों यहां में एक simple trick आपको बता रही हूँ कि कैसे हम कुछी सेकंदों में इनका क्यूब नंबर लिकाल सकते हैं तो देखो दोस्तों हमें करना क्या है कि लास्ट वाले यह जो 3 डिजिट है यह पहले हमें देखना है ठीक है अभी इनके unit place में कौन सा number है तो वो है 9 ठीक है अभी एक से 10 तक हमने जो cube numbers लिखे हैं उनमें से कौन से number में unit place में 9 number आता है 2 के नहीं, 3 के नहीं, 4 के नहीं, 5 के नहीं, 6 के नहीं, 7 के नहीं, 9 के 9 के unit place में है वो 9 आता है पराबर है तो इसलिए इसका number क्या होगा 9 ठीक है अभी देखते है number 24 24 ऐसा कौन सा cube number है जो 24 से थोड़े करीब है मतलब 24 ऐसे कौन से number से कौन से cube number से कम है तो वो है यहां पर है 3 का 27 है इसका मतलब 2 का 8 है तो इसका मतलब यहां पर कौन सा number आएगा वो है 29 तो आपको चाहिए तो आप देख सकते हैं दोस्तों calculate के उपर भी आप try कर सकते हैं कि 29 का cube क्या होता है 29 का cube है 24,389 देखा आपने अब कितने कम समय में पांच सेकंड में हमने यह फाइंड आउट किया है कि क्यूब रूट कैसे निकालते हैं दोस्तों मैं और इस आपको इखना बताती हूँ जैसे कि 42,875 हमें इसका क्यूब नंबर फाइंड आउट करना है तो दोस्तों लास्ट वाले 3 डिजिट हम पहले देखेंगे इसके यूनिट प्लेस में है 5 ऐसा कौन सा क्यूब नंबर है जिसके यूनिट प्लेस में 5 है तो वो है 5 नंबर ठीक है यह हुआ हमारा cube number का second digit अभी हमें find out करना है first digit इसलिए हम देखेंगे पहले two digits नमबर का अभी 42 number मतलब एक से 10 तब जो भी cube number से इनमें से ऐसा कौन सा cube number है जो 42 के करीब है मतलब 42 के 42 से कम है तो वो है 4 का है 64 वो मतलब 42 से 64 ज्यादा है बराबर है तो इसका मतलब 3 number जो है वो है 42 से कम है तो इसलिए यहाँ पे क्या number आएगा दोस्टो 3 तो 42,875 का cube number क्या है 35 दोस्टो आपने देखा किसने कम समय में हमने ये cube root find out किया हुआ है दोस्टो आपको चाहिए तो आप calculator के ऊपर भी check कर सकते है कि ये number सही है कि नहीं है दोस्टो इस trick से आप किसी भी बड़े से बड़े number का cube root find out कर से है तो देखो दोस्टो मैं और एक number आपको बता दी हूँ 250,000 250,000 47 इस number का अभी हमें क्या करना है cube root find out करना है तो दोसों formula हमारा same ही है हम लोग last वाले 3 digits देखने वाले है 7 किसके unit place में है तो वो है 3 के unit place में 7 है तो इसलिए हमारा cube root का number हमें मिल गया है अभी 250 पहले यहाँ पर 2 digits है इसलिए हमने 2 digits लिए है लेकिन अभी यहाँ पर 3 digits है इसलिए हम यह 3 digits लेने वाले है क्योंकि हमारा cube number समें 3 digits भी है इसलिए हमें वो find out करने के लिए आसनी हो सकती है तो दोसों 250 यह number किस number से कम है 7 का cube number है 343 और 6 का cube number है 260 इसका मतलब 250 से कम 216 है परावरे तो इसका cube number cube root क्या है 6 तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे 6 मिल गया हमें answer 63 दोसों आप देखो चाहिए आप को ट्राइकर सकते हैं अगला number है 493,039 इस number का हमें cube root निकालना है तो दोसों आप देख सकते हैं कि हमें कितना भी बड़ा सा हमें कितना भी बड़ा सा बड़ा number क्यों न मिला हो हम उसका cube root बहुत ही कम second में वो find out कर सकते हैं तो दोस्तों सेम हमारी procedure है लास्ट वाले 3 digits हमें देखना है unit place में है 9 किसके unit place में 9 है तो वो है 9 cube root उसका 9 है 493 यह number कि cube number से कम है 8 का cube number है 512 7 का cube number है 343 और उसका cube root है 7 तो इसलिए हम यहां पर क्या लिख देंगे 7 इसका मतलब 493,039 का cube root क्या है 79 देख सकते हैं दोस्तों हम लोग किसमे कम से कम समय में cube root find out कर रहे हैं मैं और एक बड़ा number आपको बता देह हूं 5,31,441 हमें find out करना है इसका cube root 441 इसके unit place में 1 है तो यहां पर कौन सा number आएगा 1 के unit place में 1 ही है इसलिए हमें दूसरा number मिल गया है और 531 यह किस number से कम है दोसों 8 का 512 और 9 का है 729 तो इसका मतलब 512 इस 531 से कम है तो और 512 का cube root क्या है 8 तो इसका मतलब यहां पर आएगा number 8 तो 81 इसका cube root है 5,31,441 का cube root क्या है 81 दोस्तों यह trick बहुत ही आसान है आपको चाहिए आप calculator के ऊपर इसको चेक कर सकते हैं इस trick से आपको यह भी बड़े से बड़े number का cube root find out कर सकते हैं अगला number मैं आपको बता दे हूँ 157,464 हमें इसका cube root find out करना है तो इसके unit place में है 4 किस number के unit place में 4 है cube number के तो वो है 4 ठीक है यह हमें cube root के second वाला digit हमें मिल गया है अभी देखते हैं 157 तो कौन सा cube number है जो 157 से कम है 6 का है 216 और 5 का है 125 तो इसका मतलब 157 से कम वाला number है 125 और उसका cube root क्या है 5 तो इसलिए मैं यहाँ पे लिग देखी हूँ 5 तो इसका मतलब 157,464 का cube root क्या है 54 देखा दोस्तों हम कितनी आसान इसे कितना भी बड़े से बड़े नंबर का cube root कितने कम से कम से कम से कन में find out कर रहे हैं दोस्तों अगला बड़ा number में आपनों दिखाती हूँ 8,4,357 दोस्तों लास्ट वाले 3 digits हमें देख रहे हैं 7 कॉनसे cube नंबर में है तो unit place के है तो वो है 3 और 804 जबकि 10 का cube है 1000 और 9 का है 729 इसका मतलब 804 से कम वाला 729 है और उसका cube root क्या है 9 तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ 9 इसका मतलब 8,4,357 का cube root क्या है 93 तो दोस्तों अगला में number आपको दिखाती हूँ 1,3,823 ठीक है हमें इस number का cube root find out करना है तो हम पहले देखेंगे last one is 3 digits 823 अभी unit place में है 3 ऐसे कॉनसे cube number है जिसके unit place में 3 है तो वो है उसका 343 और उसका cube root क्या है 7 तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ 7 103 किस cube number से 103 कम है 5 का है 125 मतलब 103 से ज्यादा है और 4 का है 64 जो कि 103 से कम है लेकिन 64 का cube root क्या है 4 तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ 4 तो हमें मिल गया हमारा answer 47 है इस number का cube root देखा दोस्तों बहुत ही simple है अब इसी trick से कोई भी बड़े किसे बड़े number का cube root find out कर सकते है अगला number में आपको बता दियू 6,36,056 लास्ट वाले 3 डिजिट है 6 number है 6 number में और 636 है कौन से cube number से वो कम है वो 9 के cube number से कम है मतलब 512 636 से कम है और उसका cube root है 8 तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ 8 आगया आप चाहिए तो आपकी calculator के उपर भी चिक कर सकते है कि 86 इसका cube root है के नहीं चीक है अगला cube number है 474,552 हमें इसका cube root निकालना है सेम procedure है last वाले 3 डिजिट है किसके unit less में 2 है तो वो है 8 और यहाँ पे हम लिख देंगे 8 और 474 किस cube number से कम है 8 का है 512 और 7 का है 343 तो 474 से कम है और उसका cube root है 7 तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ 7 तो देखा दोस्तों अपने कैसे हमने इस ट्रिक से बड़े से बड़े नंबर सा future find out किया हुआ है दोस्तों यह ट्रिक आपको बहुत ही useful है आप चाहिए कोई भी competitive exam में आप एपियर होते होंगे या फिर कोई आपकी तूल की exam रहेगी आप इस ट्रिक से अगर future find out करते हैं तो आप कुछी second में आप उसका cube root निकाल सकते हैं लेकिन उसके पहले दोस्तों आपको एस से 10 तक जो भी cube numbers है वो आपको याद रखने होगी तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए और सुनने के लिए धन्यवाद हम मिलेंगे हमारे next वीडियो में कुछ नए tricks के झाल